हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Saurav Educare में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है सिविलियन अवार्ड। तो चलिए इसके बारे में देखते हैं। ये सिविलियन अवार्ड, ये जो लोग अपने फील्ड में अच्छा कार्य करते हैं, जिनको उपलब्धि हासिल होती है अपने फील्ड में, उनको ये दिया जाता है। ठीक है, यह प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा दिया जाता है और ये अनाउंस किया जाता है उनका नाम रिपब्लिक डे के अवसर पर। ठीक है, इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, तो सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, फर्स्ट पर आता है भारत रत्न, ये हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। फिर सेकंड पर है पद्म विभूषण, ठीक है, थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है पद्म भूषण और फोर्थ हाईएस्ट है पद्मश्री। ठीक है, और ये जो अवार्ड है ये आप अपने नाम में किसी टाइटल, प्रेफिक्स और सफिक्स की तरह यूज नहीं कर सकते हैं। ठीक है, यह सुप्रीम कोर्ट द्वारा ये जजमेंट दिया गया था पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे में कि आप जो भी आपको अवार्ड मिलता है इसको आप अपने नाम में टाइटल, प्रेफिक्स और सफिक्स की तरह यूज नहीं कर सकते हैं। अगर आप ये करते हैं तो आपसे ये अवार्ड वापस ले लिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए एक एक करके देखते हैं इनके बारे में। फर्स्ट है भारत रत्न। यह हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है इंडिया का। अभी तक अड़तालीस लोगों को दिया जा चुका है। ठीक है, यह दिया जाता है उनको जो साइंस के क्षेत्र में, लिटरेचर के क्षेत्र में, आर्ट के क्षेत्र में, पब्लिक सर्विसेज के क्षेत्र में अच्छा काम किए हों और उनको अच्छी उपलब्धि हासिल हो। ठीक है, स्पोर्ट्स को शामिल किया गया था इस कैटेगरी में दो हज़ार तेरह में, इस अवार्ड कैटेगरी में दो हज़ार तेरह में शामिल किया गया था। ये देखिए ब्रॉन्ज मेडल है और ये, ये पीपल के पत्ते का शेप का होता है ये। ठीक है, ये बीच में, इसके बीच में ये सूर्य का चिन्ह होता है और उसके जस्ट नीचे ये देवनागरी में भारत रत्न लिखा होता है। ठीक है, और इसके बैक साइड पर स्टेट एम्बलम होता है और मोटो होता है सत्यमेव जयते। ठीक है, देखिए ये तीन लोग पहले भारत रत्न पाने वाले लोग हैं। इनमें से सी राजा गोपालाचारी हैं, ठीक है, जो एक्टिविस्ट थे, स्टेट्समैन थे, मतलब इसका मतलब होता है राजनेता, लॉयर थे। एस राधाकृष्णन जो कि फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट थे और सेकंड प्रेसिडेंट थे। ठीक है, फिर है सी वी रमन, यह फिजिसिस्ट थे, मैथमेटिशियन थे और साइंटिस्ट थे। सबसे कम उम्र में भारत रत्न पाने वाले भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर हैं, जिनको 2014 में दिया गया था 40 साल के उम्र में। और सबसे ज़्यादा उम्र में पाने वाले हैं धोंडो केशव कार्वे, ये सोशल रिफॉर्मर थे, ठीक है। इनको दिया गया था उन्नीस सौ अंठावन में, सौ साल की उम्र में इनको मिला था, ठीक है। तो ये सबसे यंगेस्ट हैं और ये सबसे ओल्डेस्ट हैं, ठीक है। नेक्स्ट है पद्म विभूषण, यह सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ये उनको मिलता है जो आर्ट्स के क्षेत्र में, लिटरेचर के क्षेत्र में, साइंस के क्षेत्र में और पब्लिक सर्विसेज के क्षेत्र में विशिष्ट उपलब्धि हासिल होता है, ठीक है। जो वर्ड है पद्म और विभूषण, यह देवनागरी स्क्रिप्ट में लिखा होता है। देखिए पद्म और विभूषण, ये कमल का फूल है, इसके ऊपर लिखा रहता है पद्म और इसके नीचे विभूषण लिखा होता है और सेंटर में होता है कमल का फूल, ठीक है। इसके बैक साइड पर स्टेट एम्बलम होता है और स्टेट मोटो होता है, मतलब सत्यमेव जयते लिखा रहता है, ठीक है। 2023 में ये देखिए किनको किनको पद्म विभूषण मिला है। देखिए फर्स्ट पर है श्री बालकृष्णा दोषी, ठीक है, इनको आर्किटेक्चर के फील्ड में मिला है और ये गुजरात से हैं, ठीक है। फिर है श्री जाकिर हुसैन, इनको आर्ट और ये महाराष्ट्र से हैं। श्री एस एम कृष्णा, ये पब्लिक अफेयर और कर्नाटका। श्री दिलीप महालानबिस, इनको मरणोपरांत दिया गया है मेडिसिन के क्षेत्र में, ये हैं वेस्ट बंगाल से। श्री श्रीनिवास वर्धन, इनको दिया गया है साइंस और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, ये है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। फिर है श्री मुलायम सिंह यादव, इनको मरणोपरांत दिया गया है पब्लिक अफेयर के क्षेत्र में, ये है उत्तर प्रदेश से, ठीक है। नेक्स्ट है पद्म भूषण, यह थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ये उनको मिलता है जो अपने क्षेत्र में उपलब्धि हासिल किए होते हैं। इनमें से गवर्नमेंट सर्वेंट भी है, इसमें डॉक्टर और साइंटिस्ट भी शामिल है। लेकिन जो पीएसयू में काम करते हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में, उनको इसमें शामिल नहीं किया जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर जैसे पद्म विभूषण था इधर, वैसे भी पद्म भूषण होता है। बीच में कमल का फूल होता है और ऊपर में देवनागरी लिपि में पद्म लिखा होता है और नीचे भूषण लिखा होता है, ठीक है। अब देखते हैं 2023 में किनको किनको मिला है पद्म भूषण। तो देखिए Shri S L Bhyrappa, Shri Kumar Mangalam Birla, Shri Deepak Dhar, Vani Jairam, Swami Chinna Jeeyar, Suman Kalyanpur, Shri Kapil Kapoor, miss Sudha Murty और श्री कमलेश डी पटेल हैं। नेक्स्ट है पद्मश्री। यह फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ये ये उनको मिलता है जो किसी भी क्षेत्र में उपलब्धि हासिल किए होते हैं। इसमें गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी शामिल होते हैं। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर जैसे आपने पद्म विभूषण पद्म भूषण देखा था, वैसे ही पद्मश्री भी होता है इसका मेडल। इसके भी बीच में कमल का फूल होता है, ऊपर में देवनागरी लिपि में पद्म लिखा रहता है और नीचे श्री लिखा रहता है देवनागरी लिपि में। ठीक है, आगे देखते हैं कि 2023 में किनको किनको पद्मश्री अवार्ड मिला है। देखिए टोटल इक्यानवे लोगों को पद्मश्री अवार्ड मिला है 2023 में। चूँकि लिस्ट बहुत लंबा है तो सबका नाम नहीं लिया जा सकता है, लेकिन आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए ठीक है, टोटल इक्यानवे लोगों को पद्मश्री अवार्ड मिला है। ठीक है, इक्यानवे लोगों को पद्मश्री मिला है, नौ लोगों को पद्म भूषण मिला है और छः लोगों को पद्म विभूषण मिला है। टोटल 106 लोगों को 2023 में पद्म अवार्ड मिला है। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, बड़ों को सम्मान दें, छोटे को प्यार दें, औरतों की इज्जत करें और खाना बर्बाद ना करें। जय जवान, जय किसान, जय हिंद।